नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप एक भर्ती के नए नोटिफिकेशन के बारे में जानेंगे। ये जो भर्ती का नया नोटिफिकेशन आप अपनी वीडियो स्क्रीन पर देख रहे हैं, भारत सरकार के home minister, home affair ministry के द्वारा और उसके अंतर्गत आने वाले इंटेलिजेंस ब्यूरो के ऑफिस के द्वारा ये वैकेंसीज़ का नया नोटिफिकेशन आप अपनी वीडियो स्क्रीन पर देख रहे हैं। इस वैकेंसीज़ के नोटिफिकेशन में सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव और multitasking staff general examination 2022 को कंडक्ट करवाया जाएगा। इन सभी पदों के लिए आपको केवल और केवल ऑनलाइन एप्लीकेशन ही सबमिट करवा पाएंगे। ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए आपको जो वेबसाइट बताई गई है वो वेबसाइट है MHA की जो ऑफिशियल वेबसाइट है www.mha.gov.in। इसी वेबसाइट के माध्यम से आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करवा पाएंगे। अन्य कोई माध्यम नहीं है जिसके माध्यम से आप अपना एप्लीकेशन सबमिट करवा पाएंगे। और जो इस एडवर्टाइजमेंट में सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव और मल्टीटास्किंग स्टाफ के ये कुल जो पद हैं वो पद निकाले गए हैं। 1671 वैकेंसी है अलग-अलग ऑफिसेज़ के लिए। अलग-अलग ऑफिसेज़ के लिए सभी के लिए एक ही आपने एप्लीकेशन ऑनलाइन सबमिट करनी है और ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ीस भी जो है वो आपको ऑनलाइन ही पे करनी पड़ेगी। इस प्रकार के भर्तियों के नए नए नोटिफिकेशन जानने के लिए आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करते रहें। और इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी कि आईबी जो ministry of home affairs Bharat सरकार के अंतर्गत आती है, उसके विभिन्न जो सब्सिडरी इंटेलिजेंस ब्यूरो हैं और उनके अलग-अलग जगह ऑफिस हैं, उन अलग-अलग जगह की जो वैकेंसी है, जैसे अगरतला में सिक्योरिटी असिस्टेंट की 14 और 2 एमटीएस की वैकेंसी है। इसी प्रकार अहमदाबाद में 35 और 4 वैकेंसी हैं। और जो लोकल लैंग्वेज है वो आनी ज़रूरी है। अहमदाबाद के लिए गुजराती लोकल लैंग्वेज है, आइजोल के लिए लाई, मारा, पांग ये लोकल लैंग्वेज है और सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए 7 वैकेंसी है, एमटीएस के लिए 2 है। इसी प्रकार अमृतसर के लिए पंजाबी लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए और 64 वैकेंसी जो है सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए, एमटीएस के लिए 2 वैकेंसी हैं। इसी प्रकार अन्य जो, जो ऑफिस हैं, आईबी के ऑफिस हैं अन्य स्टेशंस पर, वहाँ के लिए वैकेंसीज़ का नोटिफिकेशन, जैसे चंडीगढ़ है, चेन्नई, देहरादून, दिल्ली हेडक्वार्टर में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है, जिसमें 270 जो वैकेंसी हैं वो सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए, वहाँ आपको हिंदी लोकल लैंग्वेज, पंजाबी, उर्दू आनी चाहिए, कोई एक लैंग्वेज आपको आनी चाहिए दिल्ली हेडक्वार्टर के लिए। और एमटीएस की 53 पोस्टें हैं दिल्ली हेडक्वार्टर में। इसी प्रकार डिब्रूगढ़, गैंगटोक, गुवाहाटी, हैदराबाद, इम्फाल, ईटानगर, जयपुर, जम्मू, कोहिमा, कालिम्पोंग, कोलकाता, लेह, लखनऊ, मेरठ, मुंबई, नागपुर, पटना, रायपुर, रांची, शिलोंग, शिमला, सिलीगुड़ी, श्रीनगर, त्रिवेंद्रम, वाराणसी, विजयवाड़ा इत्यादि ये 37 जगह की ये वैकेंसी है। और इन सभी पदों जो सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव की जो वैकेंसी है 1521 वैकेंसी है और एमटीएस की जनरल की जो है वो 150 वैकेंसी है। कुल मिलाकर जो ये वैकेंसी है ये 1671 वैकेंसी निकाली गई है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा। और इन सभी पदों के लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन ही सबमिट करनी पड़ेगी। ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए जो वेबसाइट बताई गई है ऑनलाइन सबमिट करने के लिए MHA की जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot M H A dot D G O V dot I N और दूसरी वेबसाइट बताई गई है N C S portal W W dot N C S dot G O V dot I N. ये दो पोर्टल बताए गए हैं जिनके माध्यम से आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं। अब देख लेते हैं क्वालिफिकेशन किस प्रकार से रहेगी। सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव का जो पे स्केल है वो पे लेवल थ्री की पोस्ट रहेगी और एमटीएस जनरल की जो पोस्ट है वो पे लेवल वन यानी कि अठारह हज़ार इनिशियल बेसिक पे रहेगा। पे स्केल के अलावा जो आपको अलाउंसेज मिलेंगे, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट के अलाउंसेज होते हैं उनके अलावा आपको बीस सिक्योरिटी असिस्टेंट में स्पेशल सिक्योरिटी अलाउंसेज जो कि आपकी बेसिक पे का ट्वेंटी परसेंट रहेगा, टेन ट्वेंटी परसेंट अलाउंस जो है आपको सिक्योरिटी असिस्टेंट में जो नॉर्मल जो सेंट्रल गवर्नमेंट के कर्मचारी हैं उनसे अधिक आपको मिलेगा। और एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें, दसवीं कक्षा किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से यदि आपने पास कर रखे तो आप इस पद के लिए दोनों पदों के लिए अप्लाई कर सकते हैं, सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए और एमटीएस के लिए। इसके अलावा आपको जिस स्टेट के अगेंस्ट आपने अप्लाई करना है उसका आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए और नॉलेज ऑफ लोकल लैंग्वेज की आपको नॉलेज होनी चाहिए जो कि टेबल ऊपर टेबल में दी गई है। और डिज़ायरेबल की बात करते हैं, फील्ड एक्सपीरियंस, इंटेलिजेंस वर्क आपको आना चाहिए। और एज लिमिट की बात करें, सिक्योरिटी असिस्टेंट के जो कैंडिडेट हैं वो अठारह से सत्ताईस वर्ष के बीच के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे और एमटीएस के लिए आप अठारह से पच्चीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। आपकी जो आयु की गणना है वो पच्चीस नवंबर दो हज़ार बाईस को काउंट की जाएगी और ऊपरी आयु सीमा में आपको रिलैक्सेशन दी जाएगी, जैसे एस सी एस टी के कैंडिडेट्स को ऊपरी आयु सीमा में पाँच वर्ष की और ओबीसी के कैंडिडेट्स को तीन वर्ष की ऊपरी आयु सीमा में छूट प्रदान की जाएगी। ये था आपकी वैकेंसीज का विवरण, किस प्रकार से आपने अप्लाई करना है। और इसके बाद जो आपका रिटर्न एग्जामिनेशन होगा, रिटर्न एग्जामिनेशन में आपका टायर वन का जो एग्जामिनेशन होगा वो कॉमन एग्जामिनेशन रहेगा एमटीएस के लिए और सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए, जिसमें आपका हंड्रेड मार्क्स का एक क्वेश्चन पेपर होगा जिसके लिए आपको हंड्रेड एक घंटे का आपको समय दिया जाएगा। इसमें आपके जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा एमसीक्यू टाइप का आपका एग्जामिनेशन होगा, जिसमें पांच प्रकार के क्वेश्चन आपके पास आएंगे, जनरल अवेयरनेस के, क्वांटिटिव एप्टीट्यूड के, न्यूमेरिकल और लॉजिकल एबिलिटी के, इंग्लिश लैंग्वेज के, जनरल स्टडी के, ये आपके पांच प्रकार के क्वेश्चन आएंगे और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी पेपर वन में। टायर टू में कॉमन एक रिटर्न एग्जामिनेशन होगा, ऑफलाइन एग्जाम होगा आपका, डिस्क्रिप्टिव टाइप का आपका एग्जामिनेशन होगा जो सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए और एमटीएस के लिए होगा। इसमें ऑफलाइन आपका एग्जाम होगा, डिस्क्रिप्टिव यानी कि सब्जेक्टिव एग्जामिनेशन होगा, जिसमें आपको ट्रांसलेशन करनी होगी पाँच हज़ार शब्दों में लोकल लैंग्वेज में आपको एक इंग्लिश का पैसेज आपको दिया जाएगा जिसको ट्रांसलेशन करनी होगी। ये चालीस मार्क्स का आपका होगा।
टायर टू का जो एग्जामिनेशन एक और होगा जो सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए ही होगा, जिसमें स्पोकन एबिलिटी आपकी आपकी जो बोलने की दक्षता है उसको चेक किया जाएगा। और टायर थ्री का एक एग्जामिनेशन होगा जिसमें आपका इंटरव्यू और पर्सनैलिटी टेस्ट आपका कंडक्ट किया जाएगा, जिसमें पचास अंकों का होगा। इस प्रकार ये आपका दो सौ अंकों का कुल मिलाकर एक रिटर्न एग्जामिनेशन और पूरा सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। दो सौ अंकों का आपका रिटर्न एग्जामिनेशन प्लस इंटरव्यू इत्यादि आपका रहेगा। अब देखते हैं आपने अप्लाई किस प्रकार से करना है। अप्लाई करने के लिए आपका जो वेबसाइट के ऊपर जो लिंक है वो पाँच नवंबर से शुरू हो जाएगा और पच्चीस नवंबर तक आप अप्लाई करेंगे। पाँच नवंबर से लेकर पच्चीस नवंबर के बीच में आप अपना ऑनलाइन इन दो वेबसाइट्स के ऊपर जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें MHA की वेबसाइट है ऑफिशियल और एनसीएस की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उनके ऊपर जाकर आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं एग्जामिनेशन फ़ीस की। एग्जामिनेशन फ़ीस और एप्लीकेशन फ़ीस की। पचास रुपये इसमें एग्जामिनेशन फ़ीस है और प्रोसेसिंग चार्जेस रहेंगे चार सौ पचास रुपये, यानी कि कुल पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है। पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है। सभी कैंडिडेट को रिक्रूटमेंट प्रोसेसिंग चार्जेस आपने देने हैं, यानी कि चार सौ पचास तो सभी कैंडिडेट्स ने देने हैं। और जो मेल कैंडिडेट हैं जनरल के, ईडब्ल्यूएस के और ओबीसी के, उन्हें एग्जामिनेशन फ़ीस और देनी है, यानी कि कुल मिलाकर पाँच सौ रुपये प्रति एप्लीकेशन फ़ीस आपको पे करनी पड़ेगी इस भर्ती के लिए। और ये जो आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस रहेगी वो आप नेट बैंकिंग के थ्रू ऑनलाइन आप पे कर सकते हैं, रुपे डेबिट कार्ड इत्यादि के माध्यम से भी आप पे कर सकते हैं। इस भर्ती की जो क्लोजिंग डेट रहेगी उसको एक बार आप देख लें, पच्चीस नवंबर दो हज़ार बाईस से पहले पहले आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस प्रकार के जॉब के नए नए नोटिफिकेशन जानने के लिए इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करते रहें ताकि आपको भर्तियों से संबंधित हर छोटी बड़ी अपडेट जो है इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले आपको मिलती रहे। धन्यवाद।